स्किन में ड्राइनेस आ रही है, बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, इचिंग हो रही है, तो इस मतलब ड्राई स्किन को लेके मैंने लॉट्स ऑफ वीडियोस बनाई हैं, आप जाके वो भी चेक कर सकते हैं। लेकिन आज जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ अमेजिंग से दो ऐसे फे, फेस पैक जिन्हें आप अप्लाई करेंगे तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सूथ हो जाएगी, आपकी ड्राइनेस की प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो सबसे पहला जो फेस मास्क हम बनाने वाले हैं बनाना का बनाने वाले हैं। बनाना लीजिए, दो से तीन पीस उसके लीजिए और अच्छे से मैश करना है। किसी भी तरीके से आपने मैश करना है, आप स्पून की हेल्प से कीजिए, हाथ से कीजिए या ग्राइंडर से कीजिए, बस ये मिक्स होना चाहिए, अच्छे से मैश होना चाहिए। अब एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपने ध्यान देना है कि अगर स्किन में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है, खुजली रहती है, इचिंग रहती है, तो आपने इसमें क्या ऐड करना है, एक चम्मच ऑलिव ऑयल, छोटा वाला चम्मच, ठीक है। अगर स्किन नॉर्मल ड्राई रहती है, सीज़न के हिसाब से ड्राइनेस रहती है, तो आपने इसमें फ्रेश दही ऐड करना है, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो वही बोला कि ऑलिव ऑयल यूज़ करना है, दही के बदले आपने ऑलिव ऑयल यूज़ करना है, ठीक है। अगर नॉर्मल ड्राई रहती है तो आपने इसमें दही यूज़ करना है। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, बहुत अच्छा फेस पैक तैयार है आपकी स्किन के लिए। स्किन बहुत अच्छे डीपली सूथ हो जाएगी, डीपली आपकी स्किन को मॉइस्चराइज ये देगा। एक बार के यूज़ से ही आपको फ़र्क दिख जाएगा, ठीक है। अब ये अच्छे से पैक बन चुका है, इसे अपने ऑल ओवर फेस और नेक पे अप्लाई कीजिए। जिन लोगों के फेस में इचिंग की प्रॉब्लम होती है ना, जब आप इसे अप्लाई करेंगे आपको अंदरूनी आपकी आत्मा बहुत खुश हो जाएगी, क्योंकि इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा you know ठंडक आपके फेस को ही मिलेगा, ठीक है। आप एज अ समर्स में भी इसे यूज़ कर सकते हैं, आपकी स्किन को बहुत सूथिंग इफेक्ट मिलेगा। हफ्ते में तीन बार आपने इसे ज़रूर लगाना है अगर आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है। अगर डेली टाइम है तो डेली भी लगाइए, इसके कोई नुकसान तो है ही नहीं आपकी स्किन के लिए, ठीक है। कुछ लोग कमेंट करते हैं कि मैम स्किन में जलन हो रही है, बहुत ज़्यादा you know सूजन आ गया है फेस पे, बहुत ज़्यादा रेडनेस आ गई है। तो अगर आपके फेस में जलन और दर्द हो रही है तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ। अगर फेस में जलन और दर्द है तो आपको rozecia की प्रॉब्लम है, बहुत सारी वीडियोस में बता चुकी हूँ। rozecia एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसे आप डॉक्टर के पास जाके ही सही कर सकते हैं। किसी अच्छे से स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाइए, अपनी प्रॉब्लम दिखाइए। अगर rozecia की प्रॉब्लम है तो दवाइयाँ चलेंगी और कुछ टाइम बाद आपकी स्किन सही हो जाएगी, नॉर्मल हो जाएगी। उसके बाद आप डीआईवाई बिल्कुल भर भर के यूज़ कर सकते हैं, डीआईवाई से अपनी स्किन की डेली केयर कर सकते हैं, ठीक है। डीआईवाई उन लोगों के लिए है जिन्हें सीज़न के हिसाब से ड्राइनेस आती है, एजिंग आती है, झुर्रियाँ पड़ रही हैं, तो अपनी एजिंग को स्टॉप करने के लिए, ड्राइनेस को ख़त्म करने के लिए ये मैं डीआईवाई रेमेडीज़ देती हूँ, जो कि आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे अगर आप इन्हें कंटिन्यूसली अप्लाई करेंगे, ठीक है। अब बढ़ते हैं सेकेंड मास्क की ओर। चार से पाँच आमंड्स लेने हैं, बादाम। बादाम जितना खाने के लिए आपके दिमाग के लिए फ़ायदेमंद है, उससे ज़्यादा आपकी स्किन के लिए भी ये फ़ायदेमंद है। इन्हें अच्छे से आपने मिक्सी पे पीस लेना है, बिल्कुल बारीक होना चाहिए, एकदम आटे जैसा। ये हल्का सा दरदरा हो चुका था। अब इसमें ऐड करना है एक से दो डेढ़ चम्मच आपने दूध, मिल्क, कोई भी मिल्क आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अच्छे से दोनों को पैक मिक्स कर लेना है और ये एक ऐसा पैक रेडी है जो आपकी स्किन को अनदर लेवल ग्लो देगा। आपकी अंदरूनी स्किन की जो जड़ होती है, लास्ट वाली लेयर होती है ना, उसे भी अच्छे से डीपली मॉइस्चराइज करेगा, ठीक है। तो आपने इसको लगाना है अपनी स्किन में, आपको डेफिनेटली एक ही यूज़ में बहुत अच्छा फ़र्क दिखेगा। ड्राइनेस बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, फेस बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा, सपल हो जाएगा।
सिर्फ सुनना ही नहीं है, तीन दिन हफ्ते में इसे अप्लाई कीजिए, उसके बाद अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ यहाँ पे शेयर कीजिएगा। कैसा आपको लगा कमेंट करके बताएगा। तो ये था आज का वीडियो, I hope पसंद आया हो। पसंद आता है वीडियो को खूब सारा लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको किस टॉपिक पे वीडियोस चाहिए आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो ड्राई स्किन को लेके ये अमेजिंग मास्क है, ट्राई कीजिए।